Drishti IAS के ऑडियो आर्टिकल प्रोग्राम में एक बार फिर से आपका स्वागत है। मेरा नाम है सपना कुशवाहा। आज का हमारा आर्टिकल द हिंदू में प्रकाशित लेख India's student suicide rate has surpassed overall trend population growth rate report के सारांश पर आधारित है। इसमें टीम दृष्टि के इनपुट्स भी शामिल हैं। यह आर्टिकल सामान्य अध्ययन प्रश्न पत्र दो के सामाजिक न्याय के खंड से जुड़ा है। तो आइए आज के आर्टिकल की शुरुआत करते हैं। किसी भी देश के समग्र विकास में शिक्षा का महत्वपूर्ण योगदान होता है, लेकिन वही शिक्षा अगर विकास का कारक बनने की जगह गले का फंदा बन जाए तो अगर शिक्षा ही विद्यार्थियों की मृत्यु का कारण बनने लगे तो शिक्षा का क्या अर्थ निकलेगा। हाल ही में राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो यानी NCRB ने अपनी report में एक चौंकाने वाला खुलासा किया है। एक नई report के अनुसार भारत में छात्र आत्महत्या की घटनाएं चिंताजनक वार्षिक दर से बढ़ रही हैं, जो जनसंख्या वृद्धि दर और समग्र आत्महत्या प्रवृत्तियों से भी अधिक है। भारत में शिक्षा को हमेशा से ही एक उच्च स्थान दिया गया है। विद्यार्थियों से अक्सर उत्कृष्टता की अपेक्षा की जाती है। यह अपेक्षाएं कई बार असहनीय दबाव का रूप ले लेती हैं, जिसके कारण कुछ छात्र आत्महत्या जैसा कठोर कदम उठाने के लिए मजबूर हो जाते हैं। भारत में छात्रों में आत्महत्या की प्रवृत्ति एक गंभीर और चिंताजनक सामाजिक समस्या बनती जा रही है। इस Audio Article में हम इस प्रवृत्ति के विभिन्न पहलुओं पर चर्चा करेंगे, जिनमें इसके कारण, प्रभाव और इससे निपटने के उपाय शामिल हैं। तो सबसे पहले जानते हैं NCRB की report से जुड़े प्रमुख पहलुओं के बारे में। 28 अगस्त 2024 को वार्षिक आई सी थ्री सम्मेलन और एक्सपो 2024 में NCRB के आंकड़ों के आधार पर छात्र आत्महत्याएं भारत में फैलती महामारी के शीर्षक से report जारी की गई। Report में बताया गया है कि जहां कुल आत्महत्या की संख्या में प्रतिवर्ष दो प्रतिशत की वृद्धि हुई है, वहीं छात्र आत्महत्या के मामलों में चार प्रतिशत की वृद्धि हुई है। आई सी थ्री संस्थान द्वारा संकलित report में कहा गया है, पिछले दो दशकों में छात्र आत्महत्याओं में चार प्रतिशत की वार्षिक दर से वृद्धि हुई है, जो राष्ट्रीय औसत से दोगुनी है।
report के अनुसार वर्ष 2022 में कुल छात्र आत्महत्याओं में तिरपन प्रतिशत पुरुष छात्र हैं। report में ये भी कहा गया है कि छात्रों की आत्महत्या की घटनाएँ जनसंख्या वृद्धि दर और समग्र आत्महत्या प्रवृत्तियों दोनों को पार करती जा रही हैं। पिछले दशक में जबकि शून्य से 24 वर्ष के बच्चों की आबादी पाँच सौ बयासी मिलियन से घटकर पाँच सौ इक्यासी मिलियन हो गई है, वहाँ छात्रों की आत्महत्या की संख्या छह हज़ार छह सौ चौवन से बढ़कर तेरह हज़ार चौवालीस हो गई है। उल्लेखनीय है कि आई सी थ्री संस्थान एक स्वयंसेवी आधारित संगठन है, जो दुनिया भर के विद्यालयों को मार्गदर्शन और प्रशिक्षण संसाधनों के माध्यम से सहायता प्रदान करता है। report के अनुसार महाराष्ट्र, तमिलनाडु और मध्य प्रदेश को सबसे अधिक छात्र आत्महत्या वाले राज्यों के रूप में पहचाना गया है, जो कुल राष्ट्रीय आत्महत्याओं का एक तिहाई है। दक्षिणी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में सामूहिक रूप से ऐसे मामलों की संख्या उनतीस प्रतिशत है। NCRB द्वारा संकलित डेटा पुलिस द्वारा दर्ज की गई प्राथमिकी report पर आधारित है। हालाँकि यह स्वीकार करना महत्वपूर्ण है कि छात्रों की आत्महत्या की वास्तविक संख्या संभवतः कम report की गई है। report में भी ये संभावना जताई गई है कि छात्र आत्महत्या के मामलों की रिपोर्टिंग कम की जाती है। लेकिन सवाल है कि भारत में छात्रों की आत्महत्या की प्रवृत्ति के इतना तेजी से बढ़ने का क्या कारण है? भारत में छात्रों में आत्महत्या की प्रवृत्ति बढ़ने के पीछे कई कारण जिम्मेदार हो सकते हैं, लेकिन वर्तमान शिक्षा प्रणाली और समाज को इसका प्रमुख जिम्मेदार माना जा रहा है। दरअसल भारत की शिक्षा प्रणाली अत्यधिक प्रतिस्पर्धात्मक है, जहां छात्रों को बेहतर अंक लाने के लिए अत्यधिक दबाव का सामना करना पड़ता है। परीक्षा परिणामों पर अत्यधिक जोर और असफलता का डर छात्रों के मानसिक स्वास्थ्य को बुरी तरह प्रभावित करता है। वर्तमान में शिक्षा अत्यधिक महंगी हो गई है। शिक्षा के कारण माता-पिता पर आर्थिक बोझ बढ़ता है, जो छात्रों को परेशान करता है। और जब छात्र सारी सुविधाएं मिलने के बाद भी सफल नहीं हो पाते या अपने माता-पिता पर अपनी वजह से बढ़ते कर्ज और आर्थिक बोझ को देखते हैं, तो भय और अवसाद के कारण वे आत्महत्या जैसा कदम उठाने को तत्पर हो जाते हैं। राजस्थान की कोटा में हर साल होने वाली आत्महत्याओं के पीछे ज्यादातर यही कारण जिम्मेदार होते हैं। इसके अलावा भारतीय समाज में परिवार का विशेष महत्व होता है। माता-पिता की अपेक्षाएं और उनकी आकांक्षाएं कई बार बच्चों के लिए बोझ बन जाती हैं। बहुत बार ऐसा होता है कि माता-पिता बच्चों के करियर का निर्णय स्वयं लेते हैं। बच्चे अगर उस क्षेत्र में अच्छा नहीं कर पाते या बहुत प्रयास के बाद भी असफल हो जाते हैं तो अवसादग्रस्त हो जाते हैं। साथ ही समाज में भी उन्हें अपना मजाक बनने का डर सताता रहता है। इन सब परिस्थितियों से वे आत्महत्या जैसा भयानक कदम उठा लेते हैं।
साथ ही देश में बढ़ती हुई बेरोजगारी दर भी छात्रों में बढ़ती आत्महत्या की प्रवृत्ति के लिए जिम्मेदार है। कई कई साल तैयारी करने के बाद जब असफलता हाथ लगती है तो घोर निराशा और कुंठा छात्रों को घेर लेती है और वे इतने अधिक संवेदनशील हो जाते हैं कि कोई छोटी सी घटना भी उन्हें विचलित कर सकती है और वे गलत कदम उठा सकते हैं। इसके अतिरिक्त मानसिक स्वास्थ्य समस्याएं भी इसके लिए कहीं न कहीं जिम्मेदार हैं। भारत में मानसिक स्वास्थ्य के प्रति जागरूकता की कमी है। छात्रों को अवसाद, चिंता और अन्य मानसिक स्वास्थ्य समस्याओं का सामना करना पड़ता है, लेकिन उन्हें उचित समय पर सहायता नहीं मिल पाती। मानसिक स्वास्थ्य को लेकर समाज में व्याप्त धारणाएं भी छात्रों के लिए चुनौती बन जाती हैं। वे खुलकर अपनी बात किसी से नहीं कह पाते और समस्या बहुत अधिक बढ़ जाती है। इन सब के अलावा सोशल मीडिया और साइबर बुलिंग भी छात्रों की मानसिक स्थिति को प्रभावित करती है। ये अपने साथी छात्रों या अनजान लोगों द्वारा की गई आलोचना या मजाक का शिकार होते हैं, जो उनकी आत्महत्या के विचारों को बढ़ावा देता है। ऐसे में सवाल उठता है कि इस आत्महत्या के प्रभाव क्या होंगे। छात्रों की आत्महत्या न केवल उनके परिवारों के लिए विनाशकारी होती है, बल्कि समाज और देश पर भी इसका गहरा प्रभाव पड़ता है। छात्रों की आत्महत्या से समाज की प्रगति पर नकारात्मक प्रभाव पड़ता है। एक युवा और संभावनाओं से भरे व्यक्ति की मौत समाज और देश की पूंजी का नुकसान है। एक युवा और संभावनाओं से भरे छात्र की आत्महत्या से समाज की आर्थिक प्रगति को भी नुकसान पहुंचता है। ऐसे छात्र जो भविष्य में समाज के विकास में योगदान दे सकते थे, उनकी मृत्यु से एक संभावित श्रमिक शक्ति का नुकसान होता है। इसके अलावा परिवार को भी आर्थिक तंगी का सामना करना पड़ सकता है, खासकर यदि छात्र पर उनके भविष्य की उम्मीदें टिकी थीं। जब एक छात्र आत्महत्या करता है तो उसके साथी छात्रों पर भी नकारात्मक प्रभाव पड़ता है। इससे अन्य छात्रों के मनोबल पर भी असर पड़ता है और कभी-कभी वे भी इसी मार्ग पर जाने का सोच सकते हैं। इसका असर उनके मानसिक स्वास्थ्य पर हो सकता है, जिससे उनकी शैक्षणिक प्रगति में बाधा आती है। इसके अलावा शिक्षक और स्कूल प्रशासन पर भी इसका मानसिक और भावनात्मक बोझ पड़ता है, जिससे शिक्षा की गुणवत्ता पर असर पड़ सकता है। लेकिन सवाल है कि छात्रों में बढ़ती आत्महत्या की प्रवृत्ति को रोकने के लिए कौन से कदम उठाए जा सकते हैं। छात्रों में आत्महत्या की प्रवृत्ति को रोकने के लिए विभिन्न स्तरों पर ठोस कदम उठाने की आवश्यकता है। शिक्षा प्रणाली में सुधार करना आवश्यक है ताकि छात्रों पर दबाव कम हो सके। परीक्षाओं के बजाय व्यवहारिक ज्ञान और कौशल पर अधिक जोर दिया जाना चाहिए। इसके साथ ही परीक्षाओं को छात्रों की मानसिक स्थिति को ध्यान में रखते हुए आयोजित किया जाना चाहिए।
साथ ही मानसिक स्वास्थ्य सेवाओं का विस्तार करना भी अत्यंत आवश्यक है। विद्यालयों और कॉलेजों में मानसिक स्वास्थ्य सेवाओं को सुलभ और प्रोत्साहित किया जाना चाहिए। छात्रों के लिए नियमित काउंसलिंग सत्र आयोजित किए जाने चाहिए और उन्हें मानसिक स्वास्थ्य के महत्व के बारे में जागरूक किया जाना चाहिए। माता-पिता और अभिभावकों को उनके बच्चों पर अत्यधिक दबाव न डालने के बारे में शिक्षित किया जाना चाहिए। उन्हें यह समझना चाहिए कि प्रत्येक बच्चा अलग होता है और सभी की क्षमताएं और रुचियां भिन्न हो सकती हैं। साथ ही साइबर बुलिंग को रोकने के लिए कड़े कदम उठाए जाने चाहिए। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स को भी इस दिशा में अधिक जिम्मेदारी दिखानी चाहिए और बच्चों को इसके नकारात्मक प्रभावों से बचाने के लिए उचित नीतियां बनानी चाहिए। छात्रों को सोशल मीडिया के सही उपयोग और सोशल मीडिया पर अपने अधिकारों व प्राइवेसी टूल्स के बारे में शिक्षित किया जाना चाहिए। उल्लेखनीय है कि विश्व आत्महत्या रोकथाम दिवस हर साल 10 सितंबर को मनाया जाता है। इस दिवस की स्थापना वर्ष 2003 में अंतर्राष्ट्रीय आत्महत्या रोकथाम संघ द्वारा WHO के साथ मिलकर की गई थी। यह दिवस लोगों को आत्महत्या न करने और अवसाद से बचाने के लिए जागरूकता फैलाने के लिए मनाया जाता है। ऐसे में देखते हैं आगे की राह। छात्रों में आत्महत्या की प्रवृत्ति एक जटिल और संवेदनशील मुद्दा है, जिसे हल करने के लिए सामूहिक प्रयासों की आवश्यकता है। छात्रों की आत्महत्या को रोकने के लिए समय पर मानसिक स्वास्थ्य सेवाएं, शिक्षा में सुधार और परिवारों को जागरूक करने जैसे कदम उठाए जाने चाहिए। माता-पिता को भी कोशिश करनी चाहिए कि बच्चों को बचपन से ही मानसिक रूप से मजबूत बनाएं, जिससे बच्चे समस्या से भागने की बजाय उनका सामना कर सकें। इसके अलावा बच्चों को समझना चाहिए कि सफलता असफलता जीवन का अंग है, जिसे छात्र असफलता को एक सामान्य घटना की तरह ही ले और इसे बहुत ज़्यादा विचलित न हो। समाज, शिक्षा प्रणाली, परिवार और सरकार सभी को मिलकर काम करना होगा ताकि छात्रों को एक स्वस्थ, सुरक्षित और सहायक वातावरण प्रदान किया जा सके। केवल तब ही हम इस गंभीर समस्या का सामना कर सकते हैं और भविष्य की पीढ़ियों को एक बेहतर और सुरक्षित भविष्य दे सकते हैं। तो चर्चा को यहीं विराम देते हैं और नोट करते हैं आज का सवाल। भारत में छात्रों के बीच आत्महत्या की बढ़ती प्रवृत्ति एक गंभीर सामाजिक चिंता का विषय है। इस प्रवृत्ति के प्रमुख कारणों की विवेचना कीजिए और इससे निपटने के लिए शिक्षा प्रणाली, परिवार और समाज के स्तर पर आवश्यक उपायों का सुझाव दीजिए। तो व्यूवर्स, आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं अगले एपिसोड में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। डियर व्यूवर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।